आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ आज हम class 11 के NCRT के depreciation से related question कर रहे हैं इसमें हमारे पास एक question है एक construction company है Noida based उसने 5 cranes purchase किया है 1st April 2017 में और इसकी cost है 40 lakh रुपीज 1st October 2017 में एक crane को sale कर दिया और उसके value जो है 5 lakh रुपीज और उसे जो sale किया है वो 10% profit पे किया है और same day 2 और cranes purchase कर लिया और एक crane की cost है 450,000 रुपीज इस question में हमें crane account बनाना है books जो है वो close हो रहे है every year 31st December को और depreciation rate है 10% written down method से तो question start करते हैं इसमें हम crane account बना लेते हैं crane's account debit credit date particulars amount date particulars 2017 में हमने purchase किया था तो April 1st 2 bank account हमने जो 5 cranes purchase किया था वो था 40 lakh रुपीज का और एक हम sale भी कर रहे हैं तो हम उसे 2 parts में लिख लेते हैं 35 lakh plus 5 lakh रुपीज यह हो गया हमार पास 40 lakh रुपीज अब 2017 में हम sale कर रहे हैं एक crane को तो October 1st by depreciation account और इस पर 6 मन्त का depreciation लगाएंगे तो 5 lakh multiplied by 10 divided by 100 into 6 by 12 इसको solve करेंगे तो यह आएगा हमार पास 25,000 रुपीज अब हमने उसको sale किया है profit पे 10% तो by bank account अब हमारी crane की जो value है वो देख लेते हैं तो 5 lakh minus 25,000 रुपीज depreciation के तो यह आएगा हमारे पास 4 lakh 4 lakh 75,000 अब 10% profit है तो 10% of 10% of रुपीज 4 lakh 75,000 एक्वाल तो यह आएगा 47,500 means हमें अमाउंट जो मिला है अमाउंट फ्रॉम सेल 4 lakh 75,000 plus 47,500 इन दोनों का total करेंगे तो यह आएगा हमारे पास 5 lakh 22,500 शेल करने से 10% का profit हुआ है तो उसे भी यहाँ पे note-down का देंगे October 1st to profit and loss account profit 47,500 इसके बाद 1st October गोई दो मशीन और भी परचेज किया था दो क्रें तो to bank account 2 multiplied by rupees 4 lakh 50,000 इसको multiply करेंगे तो यह आएगा 9 lakh अब बचे में मशीन पे depreciation लगा देते हैं December 31st by depreciation account पहले के जो मशीन थे 35 lakh के उस पे depreciation लगाएंगे हम 9 months के लिए क्योंकि वो अपरिल में परचेज किया है और हम December में books close कर रहे हैं तो 9 months का होगा इस पे तो इसको calculate करेंगे तो यह आएगा हमारे पास 2 lakh 62,500 और October वाले 9 lakh पे हम depreciation लगाएंगे 3 months के लिए तो 10 by 100 multiplied by 3 divided by 12 तो यह आएगा हमारे पास 22,000 rupees 500 balance को carry down कर देते है December 31st by balance carry down credit side में से debit side का total less करेंगे तो यह आएगा हमारे पास 32,37,500 और इसका आएगा 8,77,500 इन दोनों का total करेंगे तो total आएगा हमारे पास 41,15,000 दोनों side का total करेंगे तो total आएगा इसमें 49,47,500 और इसका भी total आएगा 49,47,500 और यह question हमारे यहां पर complete होता है thank you Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही राउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर